अखिल भारतीय कांग्रेस सेवा दल के महासचिव कृष्ण कुमार पांडे का अटकली में भारत जोड़ो पदयात्रा के दौरान हृदय गति थम जाने से निधन हो गया। यात्रा के दौरान वह झंडा टुकड़ी का संचालन कर रहे थे। इसी दौरान उन्हें सांस लेने में परेशानी होने लगी, जिसके तुरंत बाद उन्हें एंबुलेंस से अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन वहां पर उनकी मौत हो गई। उनके पार्थिव शरीर का मंगलवार को शहर में अंतिम संस्कार किया गया।
कृष्ण कुमार पांडे के निधन के बाद यात्रा स्थान पर ही उन्हें कांग्रेस पार्टी के नेताओं की मौजूदगी में श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इसके बाद उनका पार्थिव देह मंगलवार की रात नांदेड़ से nagpur लाया गया। उनकी अंतिम यात्रा उनके निवास स्थान 131 केदारधाम मिलिंद नगर उत्तर nagpur से वैशाली नगर घाट के लिए बुधवार 9 नवंबर की सुबह 10 बजे प्रस्थान हुई। इससे पूर्व उनके अंतिम दर्शन के लिए पार्थिव शरीर को रखा गया। पूर्व मंत्री नितिन राउत ने उनके निधन पर शोक जताया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ने एक सच्चा और मिलनसार नेता खो दिया है। पूर्व मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने कहा है कि कृष्णकांत पांडे का निधन पूरे कांग्रेस परिवार के लिए दुखद है। यात्रा के दौरान अंतिम समय में उन्होंने हाथों में तिरंगा थामा था। यह उनके समर्पण का प्रमाण है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव व उद्योग व व्यापारी सेल के प्रमुख अतुल कोटेचा ने पांडे के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए कहा कि के के पांडे की कांग्रेस के प्रति प्रतिबद्धता व ईमानदारी असीम थी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.